वेरी गुड इदनिंग तो अल अफियू आज ऑक्टोबर का आखरी दिन है और जैसा आप जानते हैं ऑक्टोबर का पूरा महीना हमने मिस्कैरेज, प्रेगनसी लॉस और स्टिल बर्थ अवेरनिस मन्त के दौर पे हर साल मनाया जाता है मिस्कैरेज एक ऐसी स्थिती है जो पेशन्ट को नकेवल बहुत ही परिशान कर देती है पर पूरी तरह से कई बार तोड़ देती है क्योंकि कई केसिस में सारे प्रिकोर्शन, सारे ट्रीटमेंट लेने के बाद भी ये स्थिती सामने आ जाती है और जब इसका कोई solution नहीं रिखता है, जब डॉक्टर्स ये कह देते हैं कि कुछ प्रतिशत केसिस में मिस्कैरेज तो होता ही है तो बहुत व्यक्ति, परिवार, समाज, सब निराश हो जाता है आज इस विशह पर बात करने के लिए हमारे साथ है श्रीमती दीप्ती तिवावी दीप्ती इस प्रोफेशनली अन अनिमेटर और शी हास गॉन थूरू दिस जर्नी ओफ मल्टिपल मिस्कैरेज़ेज बहुत मुश्किल होता है जब हम जीवन में खुशी के मुकाम में है तब वापस जाकर और उन यादों को फिर से ताजा करना जो कि हमारे लिए बहुत पीडा दाय थी पर कभी-कभी हमारा जो अनुहव है वो ऐसे किसी विक्ती को मदद कर सकता है जिसके जीवन में अभी बिल्कुल अंधिरा है जिससे कोई आशा की किरण नजर ही नहीं दिखाई दे है तो इसलिए दिप्ती में आपकी बहुत-बहुत शुक्रिबुजार हूँ कि आज आप आई यह इतना पर्सनल टॉपिक है इसके बारे में आपने चूज किया बात करना और वो भी जीवन के इस पड़ाओं में जब आपके पास अभी तीन बच्चे हैं आप कितना व्यस्त रहती होंगी इसका हम अंदाजा भी नहीं लगा सकते आप भी जानते हो यह बात की अगर मैं अपनी यहां पर बाते शेयर करूं तो वाकई में कई लंगों को काफी ज़्यादा हो जाएगी बिकॉज जब मुझको हेल्प के ज़रुत थी तो मेरे पास सिफ आप थे और कुछ वीडियो क्लिप्स थी जो मैं सर्च करती थी तो मुझे आज भी याद है कि जब मैं थर्ड टाइम पर डिलिवरी रूम जा रही थी उसके पहले ही मैंने आपसे पूछा था कि मैं वाट नेक्स तो आई रिमेंबर आपने नैना माम का नंबर मुझे अगले मॉर्निंग ही दे दिया था तो उस ताइम पे सिफ आप थे मेरे सामने जिसने मेरी हेल्प की बट ऐसे कई लोगे जिनको वो भी नहीं सोज में आता है कि कौन उनको गाइड कर दे तो संक्षेप में आप अपना ये जो मिस्क्यारिज़ उसके बाद कंसीव करना उसके बाद एक सक्सेस्टू डिलिवरी इसका अनुम्हों शेयर करिए और फिर किस तरह से ये सारी पड़ाओ पार करते हुए आपने अपने आपको स्रॉंग बनाये रखा अगला कदम उठाते रहे और आज फाइनली जो हमारा सपना था सबका वो सच हो गया है तो एक्षली फर्स जो मेरी प्रेगनेंसी थी काफी नॉर्मल थी नैशरली कंसीव किया तब मैं आपके पास आई थी आइटिंक फिफ्ट मन तक मुझे कोई प्रॉब्लम कभी हुई ही नहीं ना कभी वॉमिटिंग सेंसेशन ना कभी कोई दर्द कुछ भी नहीं एंड सड़न वाटर ब्रेक हुआ जिसका मुझे नॉलेज ही नहीं था कि यह क्या ही हुआ है मुझे लगा कि एक नॉर्मल चीज है एंड आइटिंक संड़े था जब एकदम से मुझे ब्लीडिंग सी स्टार्ट हुई एंड बेबी डिलिवर हो गई थी तो वो बेबी गर्ल थी जो मेरी फर्स थी उसके बाद अपने सरकलाज की बात की कि भही वाट नेक्स्ट मैं हमेशा मैं कभी भी मैं नेगेटिव रही नहीं मैं घाए ठीके ये नहीं तो अब क्या what next हमेशा एक question था मेरे मन में कि भई ये नहीं तो ठीके अब क्या करना है तो उस class भी fail हुआ वो काफी shocking था and third time जब conceive किया उस time पर I think COVID लग गया था तब एक ही चाहरा था कि भई पूरा bed rest लिया जाए जितने precaution से सब लें हम उसके बाद भी pregnancy fail होना काफी जादा shocking था सभी के लिए मेरे father थे पूरे time मेरे साथ उनी के साथ मैं shift हो गई थी तो वो एक चीज काफी shocking थी तो I remember मैंने उसी time आपसे पूछा था कि मैं what next मैंने search कर रखा था सरोगी सी के बारे में और ये सब तब फिर हम इस decision पर आए कि चलो ठीक है भी and वो भी successful रहा तो मैं एक चीज है सबसे पहला point है कि don't blame yourself second आपको बिचारा बनना ही नहीं है ना आप अपनी नजरों में बिचारा बनो ना किसी को allow करो कि वो आपको बिचारा बना है because एक बार आपने अपने आपको बिचारा समझ लिया फिर आपके पास कोई चारा नहीं है सिवा है रोने के तो I remember मैं इतनी राते रोई हूँ अकेले रूम में बंदो कर but जैसी the moment I stepped out मैं smile किया है मैंने and ये जो पूरी जर्णी थी उसमें मैं automatically I don't know क्यों but दूसरों के सामने इतना जादा over strong दिखाना चाह रही थी कि भई मुझे आप console मत करो but the moment I am alone I think I used to be the most unfortunate person अपनी नजरों में तो वो एक चीज है कि आपको खुद का support करना ही पड़ता you have to be strong and you have to fight back इसमें आपने कहा blaming yourself और ये आसे doctor भी मैं बहुत देखती हूँ कि जब भी miscarriage की स्थिती हो जाती है हम जानते है medically इसमें कुछ cases में हम आच्छी कुछ नहीं कर सकते पर कहीं न कहीं ये tendency होती है घरवालों की भी होती है कई बार patient की भी होती है कि मैंने ये खा लिया होगा मैंने ज़्यादा चल लिया होगा मैंने ट्रावल कर लिया होगा या मैंने अपने ये ध्यान नहीं रखा होगा क्योंकि इनसान के मन की एक ये reflex रहता है कि कुछ अगर खराब हुआ है तो उसका कारण हो अपने अंदर ही रूँता है इससे कैसे बच सकते हैं अपने बारे में आप सोचो कोई भी आपकी गलती नहीं होती है तो मैं इसमें तो मैंने एक ही चीज देखी थी आपको खुद पर confidence रखना है आप जो कर रहे हो आप सिर्फ अपने I think आपका कोई एक ही role model होगा उसकी सुनो let it be your mother, your father and अपने doctor की सुनो उसके लावा third advice लेनी नहीं है because advices इतनी जादा आती है और वो इतना आपको confuse कर देती है कि आप कहीं के नहीं रजाते है उस time पर Emily का में मुझे लगता इसमें बहुत बड़ा role है मैं कभी भूल नहीं सकती हर समय आपके father बिल्कुल rock solid साथ में रहते थे हर बार वो यही कहते थे कि मैंने दिप्ती को इसी तरह से बड़ा किया है कि वो ये छोटी सामने delivery हुए है मुझे कोई शरम नहीं थी बिकाज मुझे पता है कि पापा के सिवा कोई उस लेवल पर support नहीं कर सकता तो मैं बहुत बहुत जादा close थी पापा से जैसे ही पापा unfortunately चले गए तो फिर मैंने का भई अब तो अब कोई है नहीं कि अगर कुछ गलत हो गया तो उसको support कैसे करना है तो यह journey सरोगेसी की जो है वो मैंने पापा से भी discuss की थी हमने सोचा था कि हम साथ में आगे बढ़ेंगे बटी कह हो नहीं पाया इस ओके बट हाम है family का support बहुत जरूरी है चाहे वो आपके father हो, mother हो, in-laws हो या आपके husband हो unfortunately कुछ लोगों के पास वो support नहीं होता आपको लोग समझ नहीं पाते even IVF को लोग समझ नहीं पाते उन्हें लगता है कि पता नहीं भई क्या है तो अगर ऐसा unfortunate case आपके साथ है तो भी आपको खुद का support करना ही चाहिए आपको किसी के support की कोई जरूरत नहीं है, अगर आप अपने साथ हो तो I think आपको कुछ नीची और जब miscarriage हो जाता है तो immediately उसके बाद एक तो डर भी रहता है, guilt रहता है, blame अपने आपको करने की tendency रहती है, घर जाके मैं वापस कैसे जाओ, क्या मैं बताओं सबको कि क्या हो गया है और फिर कहीं न कहीं वो जो due date रहती है या किसी और के मच्चों को देखे किया रही है, बच्छ ब्रेगनसी continue हो जाती है, तो ऐसा होता तो ये किस तरह से, ये मैं समझती हूँ as a woman, as a doctor, it is not to, अपना paint लिखती थी मैं, diary maintain करती थी, मैं उसमें messages लिखती थी कि कभी babies आएंगे तो उनको ये बताओंगी, और paint करती थी मैंने एक wall बना रखी separate उसमें baby का नाम लिखा हुआ है, दोलार मेरी बेटी का नाम था, वो लिखा है and angel babies को paint किया हुआ है, तो there are so many ways कि आप अपने दर्द को निकाल सकते हो बाहर, other than कि भई, आप खुदी depressed हो जाओ, बेटर है आप उसको बाहर निकालो, पहला point, दूसरा ये है कि जो आपने बोला कि दूसरों के जब babies होते, तो मेरे साथ ऐसा हुआ, first time पे मेरी friend साथ में pregnancy, उसके बाद मेरी मामी, आपके साथ, आपकी की पेशेंटी वो भी, वो प्रेगनेंटी तो उनके babies हो गए, ऐसा था कि साथ में, मामा भंजा, something like that, वो होगा, वो एक चीज़ अब उन बच्चों को ग्रो करते हो देखना है, तो उस time पे ये नहीं होता है कि हम दुखी हैं उनके लिए, बट एक वो guilt मन में पता नहीं क्यों आ जाती है कि कहीं मैं कुछ गलत सोच तो नहीं रही, कहीं ऐसा तो नहीं कि मैं उनको देख के बुरा, मैं ऐसा चाहने रही, I am a good human being, पर कहीं ऐसा तो नहीं कि मैं चिड रही हूँ, ऐसा तो नहीं कि मैं जल रही हूँ, तो वो आपके अंदर feeling नहीं होती, पर एक डर होता है कि कहीं आप गलती से भी एक बुरे इंसान की तरफ ना चल जाया, आप negative ना हो जा लाइफ में, तो यह बड़ी अजीब चीज हुई थी मेरे साथ की I think first pregnancy के time पर मेरा miscarriage हो गया, और healthy pregnancy थी, उसके बाद भी ऐसा हुआ, and साथ में मेरे friends के babies हुए, अब मैं बड़ी excited, मैं उसी दिन गई उनके babies के लिए gift लेकर गई, मिली सब कुछ है, but I don't know why I started crying, मुझे इतना अजीब लग रहा था, खुद में, अभी मेरे goose bumps आ रहे हैं, कि मैं क्यों रो रही हूँ, मुझे पता नहीं है, वो एक confusion था, एक heartbreak था, I don't know, शहर मैं यह सोचती थी कि हमारे babies साथ में होते, या यह time मेरे ही लिए क्यों नहीं आया, ऐसा नहीं है कि उनके लिए क्यों आया बट मेरे लिए क्यों नहीं आया वो एक चीज रहती है, तो I started crying अकेले बाथरूम में I used to think कि भई, मैं क्यों रो रही हूँ, मैं मुझे खुश होना चाहिए उनके लिए, तो वो एक मेरे emotions guilt में change हो गए guilt में परिवर्तित हो गए कि भई, मुझे नहीं रोना चाहिए, दूसरे का baby है, मुझे खुश होना चाहिए, तो I was happy, but meanwhile I don't know why I was crying and बहुत जादा रो रही थी मैं and ये continue हुआ I think लगातार दो साल, तीन साल ये चीज होती रही, and मैं हर pregnancy में friends के सोच रही हूँ कि I am happy, but why the hell I am crying एक neighbor थे, उनकी baby का मैंने welcome पूरा plan किया था, तो वो लोग Delhi के थे, वो यहाँ पर आए, उनकी baby का मैंने welcome किया उसके वो पैरों के निशान लेना, baby girl थी वो, मेरी favorite, always तो, वो सब चीज़े मैंने की बट उस baby को हाथ में लेते ही, मैं इतना रोई हूँ उनके पास वो videos में हैं, आज की date में तो, बाद में मैं realize कर रहे थी कि यार, कहीं वो otherwise ना लेने, कि भई हमारा baby घर आया आप गोद में लेके रो क्यो रहो, but वो एक moment होता है कि आप भी जीना चाहते थे, and baby girl का तो हमारे घर बड़ा, मैं और मेरे पापा हमें तो मतलब desperately चाहिए ही थी, अभी भी नहीं मिली तो, वो एक चीज थी तो, ये एक चीज आपके अंदर होती है कि कई बार, आप खुश रहते हो बट आप रोने लगते हो, शायद वही एक anxiety होती होगी आपके अंदर तो, उस तीस से आपको fight भी करना है बेटर रहेगा, आप अकेले में रोलो and सबके सामने smile करो तभी शायद आप स्ट्रॉंग बनके बाहर आ सकते हो पुरा इस जर्नी में बहुत सारे ऐसे patients होते हैं जिनके miscarriages हैं, जिनसे हम मिलते हैं और ये पूरे जर्नी में से जब वो निकल के उस तरफ आते हैं कई बार मैंने देखा है कि अंचाहे में ही बहुत bitter हो जाते हैं कई बार doctor के प्रती, कभी hospital के प्रती, कभी family, saas, sisur के प्रती, कभी खुद के प्रती, बतला पर यदि मेरी practice में मैं कहूँ तो you are the only example कि जिसमें, जैसे आप पहले थे you have with lot of effort maintained yourself, your positivity, your happiness, your aura तो जो आपका vibe है वो कभी इन तकलीफों से change नहीं हुआ और जैसा कहते है, भगवान की घर देर है पर अंधेर नहीं है तो आज क्या है जीवन कुछ लोग जानते हैं फॉलो करते हैं इंस्टाग्राम बे तो जानते हैं आप खुद बताईए कि आप कैसी है लाइट मैम मेरी लाइफ तो मतलब I used to be strong मैं पापा पे गई हूँ मझा ऐसा लगता है तो मैं काफी strong थी मेरा यह है कि मेरा जो भी दर्द है वो मेरा है तो I can share my happiness with everybody बत अगर मेरे दुख दर्द की बात है तो वो मैं किसी से शेर नहीं कर सकती वो मैं अकेले रूम में ही शेर करना पसंद करूँगी इवन पापा के बाद भी मैंने I think दिपांशु को हग करके भी नहीं रोई मम्मी को हग करके भी नहीं रोई नहीं तो अब तो यह टाइम है अगर मैं सब को देखू तो मेरी मदर काफी जादा परिशान थी पापा के बाद उनको था कि ऐसा हो गया यह हो गया अभी वो इतनी जादा ब decision पीजने का टाइम नेका था तो काफी जादा चएंज एक बेभी पालना तो मुझे लगरा यह घूती जा स्में टिस दु है ऑप्लेट में आपको पस दो हाथ हैं। जब थर्ड रोने लगий तो कोई तो आप्शरी नहीं बचता तो मतलब ब्यूटिफुल टाइम बट हां कभी एमोशनल भी हो जाती हूं मैं कि बड़े हो जाएंगे तो कैसा लगेगा बाकि मुझे लोग जादा डराते कि तीनेजर होंगे तब क्या होगा तीन तीन बेटे तो बट हां यह है कि सारे लोग बीजी हो गाएं किसी को ना दुखी होने का टाइम है ना रोहने का टाइम है सब लगे होंगे बिल्कुल तो इस अगुड मतलब वही कहते है ना अंत भला तो सब भला तो यहां तो अंत काफी भला है वही मैं लास्ट आप से यही पूछना चाहूंगी अभी कुछ ऐसे कपल्स हैं जो मिस्कैरेज के तुरू गुजर रहे हैं या मिस्कैरेज के बाद प्रेगन होने के लिए सफर कर रहे हैं उनको कोई light नहीं नज़रा रही है इस tunnel के end तो उनको आप क्या message देना चाहिए मैं सबसे पहला message कि अगर आपका miscarriage हुआ है या आपके साथ कुछ भी इस तरीके की घटना घटी है तो पहले तो आप उनको देखो जो आपसे भी ज़्यादा दुखी है visit मैं orphanage गई, blind school गई, old age home गई, मुझे वहाँ से काफी ज़्यादा प्रेडना मिली because उनको देखकर लगता है कि यार हम फिर भी ठीक हैं वहाँ पे इतने newborn babies आते हैं तो काफी सारी चीज़े ऐसी हैं कि better रहेगा आप अपने से दुखी लोगों को देखिए आपको उससे प्रेडना मिलेगी पहली बात दूसरी बात research करिए कि आपको next क्या करना है आप अभी के वक्त में रोके उसको बिल्कुल मत गवाओ better रहेगा कि आप आगे बढ़िए आपको next क्या करना है आपको conceive कैसे करना है अपने doctor से आप पूछिए उनसे consult करिए आपके लिए क्या better है आप naturally conceive कर सकते हो any medication you need any process जिसके तुरू आपको जाना है और उसके बाद better रहेगा कि आप अपने आने वाले भविश्य को देखो अभी रोने के बदले तो मुझे लगता है आप कितनी भी बुरी स्थिति में है आप उसको ठीक कर सकते हो तो अभी depressed हो के और रोते रहने से better है कि आप अपने आने वाले time को देखिए and एक अच्छा doctor बहुत important है मैं माप believe नहीं करेंगे जो यह मेरा tough time था उसमें even मुझे रात में आपके सपने आया है मैंने आपके message भी किया है कि मैं मैंने आपको सपने में देखा तो वे शायद आपके mind में positive approach रहता है एक angel रहते हैं doctors और कुछ नहीं है angel है तो अगर आपके पास एक अच्छा doctor है definitely आप इस चीज से बहार आएंगे तो मैंने तो आपको बहुत परिशान भी किया है आपको इतना dream किया है मैंने पूरे time आपको messages किये कि मैं मुझे मिलना है मिलना है तो भई मेरे लिए तो मेरा angel था मेरे पास बेटा रहे अगर लोग भी उसको जल्ड से जल्ड ढूंड ले और अपनी life अच्छी कर ले बहुत मुश्किल था ये life करना मेरे लिए क्योंकि मुझे ये डर था कि मैं बात करते करते ही रो न दूं क्योंकि ये जो journey था हम सब का journey था और over last three years एक एक पल जो तक्रीफ का था जो खुशी का था वो हमने साथ में मिलके जिया है अभी भी आपने एक profile बनाई है deeps replets जिसको मैं share करूंगी link में जिसमें हम ये बच्चों को बढ़ते हुए देखते हैं और रोज वाकई में जब वो फोटोस देखते हुँ तो इतनी खुशी होती है क्योंकि कही न कहीं as doctors कही बार हम भी depressed हो जाते हैं कही बार patient की जब सिती का हमारे पास science ही जहां तक नहीं है उसका solution नहीं है but your story is a hope which I will carry till the end of my life जब भी कभी हम निराश हो जाएंगे तो हम हमेशा यह सोचेंगे कि नहीं तब भी हमें हमने महनत की थी और हमें अच्छा result मिला तो अभी result है बिलकुल बिलकुल माम so thank you so much for being with us and God bless you and your wonderful family and all of us are so thankful for you for sharing our journey our journey I can say our journey yes ma'am sure definitely ma'am it's our journey and I must say I love you so much मतलब एक तरफ मेरे पापा है तो no doubt life में एक तरफ आप हो तो I think इतना प्यार मैं other than family किसी से कर ही नहीं सकती जितना आप से करती हो तो अब मैं emotional over you for sure we can end this अब मैं over you emotional yes आप से share करते हुए कि आप कितने जादा important हो हमारे लिए because जब आपके साथ कुछ गलत होता है तो लोग blame करते हैं सीधे doctor को कि doctor change करो ये करो and I was very straight forward शुरू से मैं मैं और even मेरे पापा and even दिपांशो कि भई हमें नहीं करना है change हमारा doctor and I don't understand कभी भी कुछ गलत होता है तो हम doctors को क्यो blame करते हैं जब अच्छा होता है तो हम उनको नहीं बोलेंगे तब हम बोलेंगे भगवान ने अच्छा कर दिया तो जब गलत होता है तो भगवान नहीं क्यों गलत नहीं किया तो I think भगवान और डॉक्टर सेमी चीज़ है और अगर कुछ अच्छा होता है तो डेफिनेटली वो डॉक्टर के कारण ही होता है अगर कुछ एक बार गलत हुआ है यू डोंट नीड तो चेंज और डॉक्टर बेटर है आप एक के पास रहो बिकुस जितना आप मुझे जानते हो या मेरी फिजिकल प्रॉब्लम्स को जानते हो अगर कोई सेकंड दॉक्टर नहीं जान पाएगा कभी तैंक यू सो मच पर इस लाइव सेशन और इसकी हम रिकॉर्डिंग में रखेंगे प्रॉफाइल में सो अगर इनिबड़ी वो वांट्स तो बिजित हमारे जो एक तरफ होंगे पर जिस पेशन ने जिया है ये सब उसकी जो कहानी है वो ही इंस्पार कर सकते है वो ही कई बार आपको रास्ता दिखा सकते है So thank you so much Thank you ma'am And see you again very soon Thank you so much ma'am Thank you